जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का आप ही के YouTube channel iPaper classes में। I hope so दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और एक बिग अपडेट आप सभी को मैं देने वाला हूं। दोस्तों एक बड़ी वैकेंसी आप सभी के लिए निकल कर आ रही है, जिसमें दोस्तों IRB में, यानी कि दोस्तों इंडियन रिजर्व बटालियन में। दोस्तों ये क्या है इंडियन रिजर्व बटालियन, इसके बारे में मैं आप सभी को प्रॉपर बताऊंगा। तो इसके तरफ दोस्तों इंडियन रिजर्व बटालियन की तरफ से बड़ी वैकेंसी आप सभी को जीडी कांस्टेबल में देखने को मिलने वाली है 2023 में, ठीक है, जिसका दोस्तों जल्दी ही आप सभी को नोटिफिकेशन और सिलेक्शन प्रोसेस देखने को मिलेगा। और जैसे ही दोस्तों कंप्लीट जानकारी आएगी आप सभी को ज़रूर से प्रोवाइड कराई जाएगी iPaper classes के द्वारा। तो इसके दोस्तों इसके बारे में हम पहले से ही कंप्लीट जानकारी देने के लिए आ चुके हैं। तो चलिए गाइस सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और जो भी दोस्तों IRB के बारे में इच्छुक हैं या दोस्तों इस वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा दोस्तों क्या अटैचमेंट रखते हैं, तो कंप्लीट जानकारी आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें दोस्तों वैकेंसी किसके किस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आने वाली है, इंडियन रिजर्व बटालियन की तरफ से। इंडियन रिजर्व बटालियन दोस्तों अभी हाल ही में एक नया संस्थान, नया दो दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन है वो गठन किया गया है, सबसे पहली बात तो ये। और इसमें दोस्तों जैसे आपकी स्टेट पुलिस होती है, ठीक है, स्टेट की बच्चों पुलिस होती है, ठीक है, उसी तरीके से दोस्तों सेंट्रल की पुलिस होती है। तो सेंट्रल के अंडर ही दोस्तों एक नया संगठन आया है IRB, इंडियन रिजर्व बटालियन, जिसके अंदर दोस्तों हर स्टेट से, क्या दोस्तों, जिसके अंदर ऑल स्टेट से, ठीक है, ऑल स्टेट के अंदर दोस्तों इसमें वैकेंसी निकाली जाएंगी। और ये दोस्तों किसके अधीन आएगी, सेंट्रल के अधीन, यानी कि एक तरीके से दोस्तों सेंट्रल की पुलिस के अंडर काम करने वाले हो आप सभी, सेंट्रल के अंडर काम करने वाले हो। सारी जो दोस्तों बेनिफिट्स होंगे, अलाउंस आप सभी को मिलने वाले हैं, वो सभी दोस्तों कैसे मिलने वाले हैं, सेंट्रल के मिलने वाले हैं एंड सेंट्रल के दोस्तों जॉब होने वाली है, ठीक है। तो एक बड़ी रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए निकल कर आ रही है। चलिएगा इसमें आप सभी को प्रॉपर बताने की कोशिश करता हूँ। और जो भी दोस्तों नए चैनल पर विजिट कर रहे हैं और दोस्तों वैकेंसी आती है, आप सभी इस एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, IRB की फुल्ली अच्छी तरीके से तैयारी करना चाहते हैं और दोस्तों इस बार सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो आप सभी iPaper classes को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलिए गाइस, तो नेम ऑफ मिनिस्टर की बात करें तो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस के अंतर्गत अंतर्गत आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बच्चों वैकेंसी होने वाली है। नेम ऑफ द पोस्ट की बात करूँ तो दोस्तों कांस्टेबल, हवलदार और सिपाही की निकलने वाली है आप सभी की। एक्सपेक्टेड बात करूँ बच्चों कितनी वैकेंसी है, तो सत्रह हज़ार प्लस वैकेंसी दोस्तों आप सभी को देखने को मिलेंगी। कितनी बच्चों, सत्रह हज़ार, एक बड़ा आंकड़ा दोस्तों आप सभी को IRB GD constable में देखने को मिलने वाला है 2023 में, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे अप्लाई डेट की बात करें तो अभी नोटिफाइड सून है, जैसे ही दोस्तों प्रॉपर आएगा जल्दी ही आने वाला है, जुलाई में आप सभी को देखने को मिल सकता है, पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। तो जैसे ही दोस्तों आता है आप सभी को पर्टिकुलर अपडेट करा दी जाएगी। एडवर्टीजमेंट इशू डेट अभी मेंशन नहीं है प्रॉपर, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, बट आगे चलते हैं दोस्तों। एडवर्टीजमेंट नंबर इन्होंने मेंशन कर रखा है जो आप सभी का सेशन 2023 का ही होने वाला है। अगर दोस्तों आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने जा, जाना चाहते हैं तो W W W dot police dot government dot in पर चले जाइए। दोस्तों पर्टिकुलर हर स्टेट का दोस्तों IRB की वेबसाइट है, जैसे IRB दोस्तों Kerala IRB Uttar Pradesh IRB Goa IRB Panaji हो गया, IRB पांडुचेरी, सभी की अलग है बच्चों, ठीक है। चलिए स्टेट वाइज बच्चों पोस्ट कितने निकलने वाली है इसकी मैं बात करूं तो ज़रा चेक करिएगा बच्चों, ठीक है। कांस्टेबल की दोस्तों निकलेंगी जम्मू कश्मीर में कितनी, पाँच हज़ार वैकेंसी।
छत्तीसगढ़ में कितनी? चार हज़ार वैकेंसी। उड़ीसा में तीन हज़ार वैकेंसी, ठीक है। उसी प्रकार झारखंड में बच्चों कितनी निकलेंगी? तीन हज़ार वैकेंसी। और महाराष्ट्र में कितनी निकलेंगी? दो हज़ार वैकेंसी। टोटल कितनी होगी बच्चों? सत्रह हज़ार, ठीक है। तो किस किस स्टेट में है बच्चों? महाराष्ट्र में है, झारखंड में है एंड उड़ीसा में है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं, यानी कि दोस्तों मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए अगर आप सभी को IRB कांस्टेबल का फॉर्म भरना है तो। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर दोस्तों आप सभी के पास टेंथ पास है, यानी कि आप सभी टेंथ पास हो, मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ पास होना चाहिए विद गुड मार्क्स। ये दोस्तों अकॉर्डिंग टू दोस्तों क्या IRB एक लिमिटेड लगा देगा कि इतने परसेंट, सिक्सटी परसेंट वाले चाहिए या सेवेंटी फाइव परसेंट वाले चाहिए, या दोस्तों हो भी सकता है ना भी लगाए, केवल टेंथ पास हो सकता है दोस्तों, टेंथ पास ही आए, क्योंकि ये डिफेंस की जॉब है तो टेंथ पास ही दोस्तों आना चाहिए, ठीक है। किसी भी फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आप सभी का ऑल इंडिया लेवल पर टेंथ है तो आप सभी दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए एक बड़ी दोस्तों आप सभी को पता चला है कि टेंथ पास पे दोस्तों वैकेंसी होने वाली है, ठीक है। एज लिमिटेशन की बात करें बच्चों, पच्चीस से सॉरी अट्ठारह से पच्चीस साल के बीच में एज लिमिट अट्ठारह से पच्चीस साल दोस्तों होने वाली है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन दोस्तों कितना मिलने वाला है, एज पर स्टैंडर्ड मिलेगा, यानी कि ओबीसी वालों को कितना मिलता है बच्चों, तीन साल का, ठीक है। एंड एससी और एसटी वालों को कितना मिलता है, पाँच साल का। अब ये स्टैंडर्ड मिलने वाला है, आप सभी को पता है दोस्तों, इतना तो होता ही है डिफेंस की जॉब में भाई, ठीक है। एज रिलैक्सेशन हो गया। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लें दोस्तों, तो सबसे पहले गाइस होगा आप सभी का पीएसटी, ठीक है, यानी कि फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट। फिर आप सभी का बच्चों क्या होगा, पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। फिर आप सभी का अगर ड्राइविंग की दोस्तों पोस्ट आती है तो ड्राइविंग टेस्ट होगा। एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स अचीवमेंट के बारे में, नेशनल दोस्तों आप सभी का एनसीसी का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, एंड ट्रिपल सी का, फिर रिटन एग्जामिनेशन होगा। और ये दोस्तों आप सभी का ऊपर नीचे भी हो सकता है, ठीक है, चेंजेबल भी हो सकता है सिलेक्शन प्रोसेस थोड़ा सा, क्योंकि अभी टेंटेटिव बताया जा रहा है बच्चों। रिटन एग्जामिनेशन के बाद मेडिकल टेस्ट और इंटरव्यू आप सभी का होने वाला है, और इंटरव्यू ऑप्शनल है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है दोस्तों, कंफर्म नहीं है। प्रॉपर जैसे ही आप सभी का क्या कंप्लीट नोटिफिकेशन आएगा तब बताया जाएगा, ठीक है। चलिए आपको ओवरव्यू लग जाएगा, बस इतना है। सैलरी की बात करें तो बच्चों बावन सौ से बावन सौ से आप सभी को बीस हज़ार बीस हज़ार दोस्तों मिलने वाली है, बावन सौ से बीस हज़ार है बच्चों ये, ठीक है। ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया, कोई बात नहीं, मैं आप सभी को बता दे रहा हूँ एकदम ऑफिशियल जो है बावन सौ से बीस हज़ार के आसपास, ठीक है, सैलरी आप सभी को मिलने वाली है। बस इतना याद रखना दोस्तों, दो हज़ार का ग्रेड पे भी है, कितना, दो हज़ार का आप सभी को ग्रेड पे मिलने वाला है, और बावन सौ से बीस हज़ार के बीच में सैलरी रहेगी, प्लस में दो हज़ार दोस्तों क्या ग्रेड पे रहेगा। एंड बेनिफिट्स जो अलाउंस मिलेंगे आप सभी को इन हैंड दोस्तों अप्रोक्सीमेट दोस्तों अंडर तीस हज़ार के आसपास आप सभी को सैलरी मिलने वाली है, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया। एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं बच्चों, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है इस बार का, तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे बच्चों। रिटन एग्जामिनेशन में टोटल सौ मार्क्स का आएगा, ठीक है, यानी कि 100 मार्क्स का आएगा, 25-25 के 4 सेक्शन होंगे आप सभी के एग्जाम में। अभी बताऊंगा आप सभी को कैसे कैसे। ड्यूरेशन 2 घंटे आप सभी को, यानी कि 120 मिनट में आप सभी को 100 क्वेश्चन करने हैं, तो टाइम मैनेजमेंट भी दोस्तों ईजिली हो जाएगा, ठीक है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में बात कर लेते हैं। तो हाइट, वेट, चेस्ट वगैरह फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आता है। एफिशिएंसी में दोस्तों लॉन्ग जंप आ गया, रेस वगैरह, रनिंग वगैरह, हाई जंप वगैरह होता है, ठीक है। क्वालिफाइंग इन नेचर होगा बच्चों, जो एफिशिएंसी टेस्ट होगा ना आप सभी का, वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, यानी कि इस पर दोस्तों आपका लास्ट जो फाइनल मेरिट बनेगी ना दोस्तों, इसका इफेक्ट उस पर नहीं पड़ने वाला है। यानी कि दोस्तों क्या होगा, मार्क्स भी नो मार्क्स अलॉटेड, ठीक है। चलिए आगे चले, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देख सकते हैं आप सभी। क्या दोस्तों वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंटेशन का वेरिफिकेशन होगा, एजुकेशन सर्टिफिकेट आप सभी के, टेंथ की मार्कशीट या दोस्तों सर्टिफिकेट वगैरह। फाइनल मेरिट जो बच्चे की बनेगी ना बच्चों, वो बनेगी आप सभी की किसके बेस्ड पर, मेन जो है ना बात ये है, फाइनल मेरिट में दोस्तों क्या करना है आप सभी को, इस पर मेहनत ज़्यादा करनी है, क्योंकि रिटन एग्जाम पर दोस्तों आप सभी की क्या बनेगी, फाइनल मेरिट बनेगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लो दोस्तों आप सभी मेहनत कर दी, आप सभी तैयारी कर रहे हैं, फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, फिजिकल भी क्लियर हो गया आप सभी का, सारी चीज़ दोस्तों आप सभी ने क्लियर कर ली, बट अगर दोस्तों आप सभी के एग्जाम में नंबर कम रह गए ना, तो आपकी जो स्टार्टिंग की वो मेहनत है ना, वो दोस्तों खत्म हो जाएगी। तो इसलिए दोस्तों इसको ज़्यादा क्या प्रेफरेंस देकर चलना, ठीक है, किसको, रिटन एग्जामिनेशन को। क्लियर। आगे बात कर लेते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में भी, थोड़ा सा हम नीचे कर लेते हैं। चलिए फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट बच्चों, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आप सभी को हाइट के बारे में बात करूँ तो मेल कैंडिडेट के बच्चों कितनी होगी, 170 सेंटीमीटर मिनिमम, ठीक है। फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, मेल एंड फीमेल दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चेस्ट की बात करूँ बच्चों 80 से 85 सेंटीमीटर, 85 बच्चों क्या है, 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंडेबल है, ठीक है, 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंडेबल इन्होंने मेंशन कर रखा है फुल ऑफ, ठीक है। एंड आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, फिर आप सभी का जो हाइट और सॉरी वेट जो है ना दोस्तों आप सभी का अप्रोप्रिएट होना चाहिए, किसके अकॉर्डिंग, आप सभी का हाइट के अकॉर्डिंग दोस्तों वेट होना चाहिए, यानी कि स्टैंडर्ड वेट होना चाहिए बच्चों हाइट के अकॉर्डिंग, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों का ही भाई। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की बात कर लो बच्चों, रेस आप सभी की इन्होंने मेंशन करके 1600 मीटर इन 6 मिनट 30 सेकंड में मेल वालों के लिए, यानी कि 6.5 मिनट में 1600 मीटर की रनिंग करनी है आप सभी को, ठीक है। और फीमेल के लिए है 800 मीटर रनिंग इन 4 मिनट में। Clear, I hope so clear होगा। चलिए भाई आगे बात करते हैं दोस्तों लॉन्ग जंप के बारे में। मिनिमम आप सभी को 12 फीट का क्या करना है, लॉन्ग जंप करना है। कितना, 12 फीट का। कितने अटैम्प्ट में, 3 अटैम्प्ट आप सभी को मिलेंगे और आपको 12 फीट मिनिमम दोस्तों क्या करना है, कूदना ही कूदना है, लंबी कूद। जैसे दोस्तों ये है आप सभी का 12 फीट, ठीक है, और यहाँ से कोई दोस्तों आ रहा है बंदा तो उसे दोस्तों यहाँ से जंप मार के यहाँ आना है, ठीक है, तो यानी कि दोस्तों 12 फीट उन्होंने क्रॉस कर लिया, ठीक है। तो ये होती है दोस्तों long jump. Clear, I hope so clear हो चुका होगा। चलिए 12 फीट 3 अटैम्प्ट में और फीमेल वालों के लिए है 9 फीट 3 अटैम्प्ट में, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दोस्तों हाई जंप की। अब हाई जंप क्या होता है बच्चों, एक आप सभी के पास दोस्तों पर्टिकुलर क्या होगा, जैसे मान लीजिए ये है दोस्तों, ठीक है, इसे दोस्तों आप सभी को क्रॉस करना है। आप यहाँ हो और इसे आपको दोस्तों भागते भागते जाना है और ऐसे क्रॉस करना है, ठीक है। यानी कि इसके ऊपर से जाना है बच्चों, किसके ऊपर से, इसके ऊपर से आपको आगे निकलना है। और ये दोस्तों आप सभी का कितना होगा, तीन फीट नाइन इंच का, तीन फीट नाइन इंच का बच्चों क्या होगा, ये वर्टिकल हाइट होगी आप सभी की, जिसे आप सभी को ऊपर से उछलकर को उछलकर या हाई जंप करके दोस्तों क्या करना होगा, क्रॉस करना होगा, ठीक है। कितना बच्चों, तीन फीट नौ इंच किन के लिए है, मेल वालों के लिए तीन अटैम्प्ट में, और तीन फीट का केवल कितने किन के लिए है, फीमेल वालों के लिए तीन अटैम्प्ट में। Clear, I hope so clear है भाई। चलिए सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं बच्चों। जनरल अवेयरनेस आप सभी की आने वाली है, यानी कि दोस्तों सौ नंबर है ना इसमें, सौ में से दोस्तों चार सेक्शन डिवाइडेड है पच्चीस पच्चीस नंबर के। पच्चीस नंबर की दोस्तों जीएस, पच्चीस नंबर की आप सभी की जीके जीएस हो गई, ठीक है। एंड पच्चीस नंबर का फिर आप, मैं एक बार अच्छे से बता देता हूँ आपको, वेट अ सेकंड, चलिए भाई कोई बात नहीं। पच्चीस नंबर की दोस्तों आप सभी की क्या आएगी, जीके और जीएस आप सभी ऐड कर सकते हैं, करंट अफेयर्स जो भी है। पच्चीस नंबर का आप सभी का आएगा मैथमेटिक्स, पच्चीस नंबर की दोस्तों आप सभी की क्या आएगी, रीजनिंग, ठीक है। और पच्चीस नंबर की दोस्तों आप सभी की ऑप्शनल है हिंदी या इंग्लिश, ये आप सभी के ऊपर डिपेंडेंट है कि आप हिंदी चूज़ करना चाहते हैं, इंग्लिश चूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। तो सौ क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के हो गए। और एक सबसे बड़ी बात दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँ, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। One of the most important दोस्तों आप सभी के एग्जाम में रोल प्ले करने वाला है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है। हंड्रेड के हंड्रेड लगा कर आओ और दोस्तों एक्यूरेसी मेंटेन करके आओ पूरे अच्छे तरीके से। सौ लगा के आने हैं बट एक्यूरेसी के साथ, यानी कि दोस्तों आप सभी के नाइन्टी के आसपास नंबर आ जाएँ, नाइन्टी या एटी फाइव प्लस नंबर आ जाएँ बस, ठीक है। क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, मेरिट तो है ही जाएगी जाएगी कंपलसरी है बच्चों। जनरल अवेयरनेस में current affairs, Indian history, geography, polity, यानी कि दोस्तों ये आप सभी का स्टेटिक पार्ट है कंप्लीट पूरा, जो लिमिटेड है। Indian polity, geography, economics, science और करंट अफेयर्स आप सभी का ये कैसा है दोस्तों, अलग है, ठीक है। जनरल नॉलेज की बात करें, स्पोर्ट्स की, अवार्ड्स की, ऑनर्स की, इंपॉर्टेंट डेट्स की, बुक्स एंड ऑथर्स की, इंडियन कल्चर की आप सभी को क्या नॉलेज होनी चाहिए भाई, ठीक है। मैथमेटिक्स की बात करूँ बच्चों, number system, LCM, HCF, ratio and proportion and simplification, percentage, average, time and distance, time and work और प्रॉफिट एंड लॉस, ये आप सभी को याद होना चाहिए भाई। यानी कि प्रॉपर दोस्तों मैथमेटिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। और मैथमेटिक्स और दोस्तों रीजनिंग जो है ना आप सभी के दोनों के दोनों ही ये रीजनल लैंग्वेज है बच्चों, ठीक है, ये आप सभी को होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए। और इसमें रीजनिंग के बारे में बच्चों उन्होंने मेंशन नहीं कर रखा है, बट कोई बात नहीं, ठीक है, मैंने आप सभी को बता दिया। और अभी दोस्तों नोटिफाइड सोना सारी की सारी डेट ही, तो दोस्तों बड़ी वैकेंसी आप सभी के लिए होने वाली है भैया वाली, ठीक है। मैं एक बार दोस्तों आप सभी को सिलेबस दिखा देता हूँ। सिलेबस है गाइस आप सभी का ये रीजनिंग पच्चीस नंबर की पच्चीस मार्क्स के, जी के पच्चीस नंबर के पच्चीस मार्क्स के, मैथमेटिक्स पच्चीस नंबर के पच्चीस मार्क्स के, और इंग्लिश एंड हिंदी ऑप्शनल है पच्चीस नंबर के पच्चीस मार्क्स के। और इन दोनों में दोस्तों यदि मैं बात करना चाहूँ ना, तो आप सभी के दोस्तों जी के, मैथ और रीजनिंग पचास नंबर की होगी ना, पचास में से दोस्तों आप सभी कितने पैंतालीस या अड़तालीस नंबर भी ला सकते हो अगर आपने अच्छे तरीके से इसे कवर कर रखा है तो।
ठीक है। आगे बात करूं जीके की बच्चों, जीके में यदि 25 नंबर का है तो 15 प्लस आप सभी नंबर बहुत ही ईजिली ला सकते हो। ईजिली का मतलब ये नहीं कि बिना मेहनत करे आ जाएंगे भाई, मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। टॉपर वाली मेहनत करोगे ना तब दोस्तों आप सभी 15 प्लस ला पाओगे, और वो टॉपर वाली मेहनत आपको लगेगा कि टॉपर वाली है, बट आप दोस्तों एवरेज मेहनत करोगे, ठीक है। टॉपर के लिए दोस्तों एक अलग ही माइंडसेट बनाना पड़ेगा प्रॉपर, हम उसके बारे में स्ट्रेटजी बताएंगे आप सभी को। चलिए आगे बात कर लेते हैं इंग्लिश एंड हिंदी के बारे में दोस्तों। अब इंग्लिश एंड हिंदी दोस्तों आप सभी को और जीके दोनों ही मोर देन प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। और ये दोस्तों फार्मूला बेस्ड है, अगर आपके फार्मूलाज क्लियर हैं, आपने प्रैक्टिस की अच्छी खासी, तो आप सभी कर सकते हैं। और ये भी दोस्तों आप सभी के रूल्स बेस्ड है, ठीक है। तो आइए होप सो दोस्तों सिलेबस भी आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों थोड़ी सी अपने बारे में, ठीक है। तो गाइस iPaper classes आप सभी को पता है डिफेंस स्पेशल तैयारी कराता ही कराता है, ठीक है। क्या दोस्तों अभी हमने हाल ही में आईसीआर की तैयारी भी कराई है इससे पहले इससे पहले दोस्तों एओसी में अभी दोस्तों मटीरियल असिस्टेंट हो या आर्मी ऑर्डिनेंस कॉप्स की है बच्चों, यानी कि डिफेंस स्पेशल ही है। इसमें दोस्तों अभी हमने 93 सिलेक्शन दिए हैं एओसी में, ठीक है। इससे पहले दोस्तों एओसी के मटीरियल असिस्टेंट में 63 सिलेक्शन दिए थे। आईसीआर की बात करें दोस्तों 126 सिलेक्शन दिए थे, ठीक है, जिसका दोस्तों री एग्जाम भी होने वाला है, बट कोई बात नहीं। आगे बात करें दोस्तों DFCCIL की तैयारी भी करा चुके हैं, ठीक है। तो विश्वास दोस्तों आप सभी कर सकते हैं। सिलेबस आप सभी को दोस्तों कंटेंट ऐसा मिलेगा जो आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड होगा, ऑथेंटिक होगा, जो आप सभी का सिलेक्शन दिला सके, ठीक है। सिलेक्शन नहीं कहने का मतलब यह दोस्तों, अगर आप सभी क्लासेस के साथ सेल्फ स्टडी ऐड करते हैं ना, तो गारंटी से आप सभी दोस्तों एक अच्छी रैंक दोस्तों हासिल कर सकते हैं किसमें, एग्जाम में, ठीक है। तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और एक दोस्तों बड़ी अपडेट आप सभी को बता दूं, जैसे ही दोस्तों नोटिफिकेशन आएगा आप सभी को क्लासेस इसकी प्रोवाइड होना स्टार्ट हो जाएंगी। टीम से बात हो गई है, क्लासेस के लिए सभी रेडी हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope so session अच्छा लगा होगा। सब्सक्राइब कर लेना और Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना। पीडीएफ्स वगैरह और दोस्तों नोटिफिकेशन वगैरह आप सभी को वहीं पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है।